आईए आज हम बनाएंगे ओमलेट रोल करी जो की बहुती स्वाधिष्ट बनती है जिसके लिए चार अंडे, नमक, बारीक कटा हरा धनिया, एक प्याज और एक पूरी लेसम की गांट, एक इंच अधरक का टुकडा जिसका मैंने पहले से ही पेस्ट बनाते रखा है, पचास क पाउडर, आधा चमच धनिया पाउडर, दो पेंच हल्दी पाउडर और चौथाई चमच गरम मसाला, एक मख पानी और यहां मैंने कडाई में पचास गिराम सर्सो का टेल लिया है, सर्सो का टेल को हम सबसे पहले गरम कर लेंगे, जब कभी भी आप टेल में चौकर लगाएं तो उससे पहले आप क्यास की अमेशा आज को धीमा कर लें, अब यहां पर हमने एक प्याज स्लाइस करती हुई है, वो डाल दिये, ग्यास गुल्डन हो जाने पर हमने जो पेस्ट बनाया है, इसको भी हम इसी मेट कर देंगे, अब हम ग्यास की आज को तेज कर लेंगे, और जो हमने बारिक मसाले रखे हैं, सुखे मसाले जो रखे हैं, वो भी हम इसी मेट कर लेंगे, नमग हम ओमलेट में भी डालेंगे तो यहाँ पर हम नमक उसी हिसासर डालेंगे थोड़ा कम डालेंगे और इस मसाले को हम तेल और मसाला अलग होने तक भूनेंगे तब तक हम इधार ओम्लेट के तयारी कर लेते हम तबा गरम करेंगे और ओम्लेट में हम थोड़ा सहरा धनिया डालेंगे नमक डालेंगे अंडे में और अंडे को हम फैंट लेंगे अब दो छोटे चमच हम डेफाइन डालेंगे तबे पर हम चार अंडे के ओम्लेटों को दो भाग में बनाएंगे दो दो करके इसलिए हम इसका मसाला भी दो बार में लेंगे इस प्याज के कलर चेंज हो जाने तक इसको हम इस पर पकाएंगे इधर हमारा मसाला भी भुन रहा है देखे हमारी प्याज इधर सॉफ्ट हो गई है और थोड़ी सी गोल्डन भी दिख रही है अब हम इस फिटे हुए अंडे को दो बार में डालेंगे यह देखे हमारा omlet भी तयार हो रहा है यह देखे हमारा मसाला भी भुन ना तयार हो गया है भुन गगया है और इसमें हम हरी धनीय डालेंगे और इसे दो मिनट तक और भूनेंगे omlet को हम दूसigns साईट से भी शिखने के लिए इसे पलट देंगे यह देखे हमारा मसाला बुन गया है इसमें हम करीब आधा कप पानी डालेंगे जो कि हमारी ओमलेट रोल करी के लिए करी बनना तयार हो रहा है इधर हमारा ओमलेट दूसरे साइट से भी देखे सिख गया है जिसको हम एक प्लेट पे निकाल लेंगे यह बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही स्वाधिष्ट करी बनती है इस तरह से देखे इसका रोल बनाएंगे दोनों साइट से हम थोड़ा थोड़ा मोड देंगे और इसका एक रोल तयार कर लेंगे इस तरह से यह देखे हमारा ओमलेट रोल तयार हो गया इस तरह से हमने दो आमलेट रोल बना के तयार कर लिए है और हमारी करी भी तयार हो गई है इसमें हम आमलेट रोल को डाल देंगे जिससे की मसाले और तेल का और सब भी सारे फ्लेवर जो इसमें आमलेट में भी आ जाए और हमारी आमलेट करी तयार है इसे हम दो मिनट तक और इसी में पकाएंगे यह देखे हमारी ओमलेट करी सर्व करने के लिए बिल्कुल तयार है आप इसे सर्विंग बॉल में या प्लेट में निकालने के लिए तयार है यह गैस बंद करें और इसे सर्व करें यह पराठे या रोटी किसी की भी साथ खाने में बहुत अच्छी लगती है, एक बार अपने घर पे इसे जरूर ट्राई करें, इसका और करी भी इसमें और मिला दें अच्छे से, यह बहुत जल्स बन जाती है, देखिए इसे बारी कटे हरे धनियार से गार्निस करें, और बस तयार है हमारी ओमलेट करी, यदि आपको यह अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और खाना बनाते समय हमेज़ अपना ध्यान रखें, धन्यवाद मैं यह दिखाना चाहूंगी, सॉरी, के देखिए यह हमारा ओमलेट अंदर से भी कूक हो गया है, और बहुत सॉप्ट है ओके झाम प्यांगी, सुरी, ओके झाम, के बहुत सॉप्ट है झाल झाल